नमस्कार दोस्तों यह एक स्पेशल वीडियो है डॉलर रुपी का एक दोस्त ने पूछा है कि वो कॉल ऑप्शन्स में लॉग है उसको क्या ओपेनिंग में कट कर दें regarding that one just a gap up gap down related strategy है जिसके उपर मैं discuss करना चाहता हूँ शायद वो उनके काम में आ जाए so dollar रुपी जो अभी opening होना चाहिए tentative around 83, 83.03 के आसपास कुछ एक opening देना चाहिए dollar रुपी में और just to see it, yes तो what next what next में यहाँ पर उसको what next strategy discuss करने से पहले मैं एक जिस दुबारा dollar रुपी के एक छोटा सा analysis करना चाहता हूँ क्या analysis है? basically एक सभी को पता है 83.30 के आसपास जबी आता था invisible hands वहाँ पर बेचते थे और अपका फिर dollar रुपी को दुबारा नीचे 83.20, 83.25 के आसपास रखने का प्रहास करते थे यह हो गया one side नीचे के side में आप अगर 7th July onwards 7th July यहाँ से आप आगर देखोगे जैसे जैसे नीचे तरफ आता था कहां पर आता था? 82.80, then 82.90, then 83. then 83.10 जैसे गप डाउन ओपेनिंग होता था वहाँ पर इन्विजबल हैंट से एगर बाइबेक करके उसको उपर लेके जाता था तोर्स 83.20.25 के बीच आगर वहाँ रहते हैं तो कैसे बीचिब करेंगे एंड हम जो फैसे हुए हैं उन लोगों वो लोग कैसे क्या कर सकते हैं तो एक तो है पहला हमारा एक क्यप डाउन ओपेनिंग के बाद क्या इन्विजबल हैंट से इंटर्विन करते हैं और बाइबेक करते हैं यह हमें देखना पर एका दूसरा वाला है कि 82.80 से 83.00 इस नेक्स्ट सपोर्ट लेवल क्या इस सपोर्ट लेवल को रेस्पेक करता है या नहीं अगर पहला बात हैं इन्विजबल हैंट के इंटर्विन करते हैं दूसरा वाला है कि 83.80 से 83.00 इस जोन है उसको क्या रेस्पेक करते हैं यहां पर यह जो ग्लोबल डॉलर रुपी का चार्ट है इसमें कोई गेप डाउन का कुछ है नहीं लेकिन हमारा जो एक्चुल मार्केट है कारेंसे फीवचर वाला मार्केट है या हमारा जो डॉमेस्टिक का D2 मार्केट है वहां पर एक गेप डाउन ओपेनिंग होगा गेप डाउन ओपेनिंग के बाद वो जो दो एस्पेक्ट है इन्विजिबल हैं एन्ट सपोर्ट एट एटी त्री एटी तो एटी से एटी त्री के 0-0 के वहां पर उसको कैसे मिनस कैपिटेलाईज या कैसे देख सकते हैं जनरली एक गेप डाउन ओपेनिंग का एक स्ट्रेटेजी है क्या स्ट्रेटीज है पहला पंदरा मिनिट का कैंडल पहला पंदरा मिनिट का कैंडल एड उसका लो इस वेरी क्रूशियल अगर किछ ज़स्ट एक मिनस वह जो नौ बजे मर्केट को लेगा नौ से नौ पंदरा का एक केंडल बनाएगा एंड उसके बाद नौ पंदरा के बद उसके लो को ब्रेक नहीं करना चाहिए अगर इसको बाई बेक करके उपर जाना है तो that is the first questions and second questions अगर इसको नीचे चला जाता है तो cut करके surrender to the market के भाई ठेक तो on several occasions यह देखा गया जैसे major gap up and major gap down opening होते हैं जहां पे लोग उल्टे फसे होए रहते हैं gap down opening में long वाले बाटे रहते हैं या gap up opening में short वाले बाटे रहते हैं this is about nifty and bank fifty short players अभी dollar रूपी का जो यह है यहां पे हमें क्या देखना है यहां पे हमें यह देखना है कि step-pack candle बनागा कि step-pack बना सकते है एक to step-pack hammer type of candle बना सकते है यह step-pack negative candle बना सकते है यह step-pack step-pack doji candle बना सकते है तो यहां पे जैसा भी एक candle हो नौ से नौ पंद्रा का जो प्राइस होगा उसके बाद यह जो लो है यह पंद्रा में का इसको लो के मीचे stop-loss रखना चाहिए तो उसको अगर हमारा जो analysis means right direction में क्या है gap-down opening में invisible hands buyback के तो दुबार उसको 83, 20, 25 के तरफ लेके जाते हैं या नहीं अगर वो लेके जाते हैं तो this will become the low. Similarly, 80 to 80 से 83.00 अगर यह support zone respect करते हैं तो भी यह पंद्रा में का low becomes a major support लेकिन हमें यह देखना है कि पंद्रा मिनित का candle बनाने के लिए ओल्रेड़ी एक loss में हो और थोरा सा आप इंतेजा करें इसलिए इंतेजा करें पंद्रा मिनित का candle का क्योंकि यह इसे भी 83 में opening होके यह 8250, 8263 जाने वाले नहीं है इतना तो यह मिन्स पक्ता है अभी question है कि 83 के आसपास opening हो पे थोरा सा sell-off होके फिर इसलिए इसलिए लिए टोरने वाले नहीं है पहला बाद अब और दो पांच पैसा जो आपका लॉसस है उसको देख इसको और पंद्रा मिनित का लोग को ऐडिंटिपाइग करो उसके नीचे आप exit का तहारी है and see buying momentum आते है अगर buying momentum आते हैं अब negative averaging मत करें because आप अगर मेरे को पुछोगे तो मैं strictly against negative averaging मैं I am always I always follow the positive property that is another form of pyramid to जो भी हो तो आप ये पंद्रा मिनित का candle form होने दो इसके लोग के निचे आप अपना position अगर काटना चाहते हैं तो उसके लोग के निचे काट सकते हैं and take a rest, take a pause, इसके बाद अप next trading opportunities तो भूल सकते हैं so ये मैं video specially बना रहा हूं मेरे उस धोस के लिए जिन्होंने message किया था रात को मैंने गल्पी से रात को देखा नहीं तो रात में में वीडियो बनाने के तैम में देखा कि इंटा कॉल पे इस वीडियो का मतलब यह नहीं थी यह 100% full-proof strategy यह 100% full-proof strategy नहीं है यह कब अच्छा full-proof strategy बनता है अगर किसी कारण यह gap-down open होता है but market condition is that again और दूबारा उपर जाना यानि 83-20 के आसपास जाना है in such a case यह क्या करेगा यह आपका यह 15-minute का low in save-guard here so आपको यह देखना चाहिए मेरे ही सकते यह मेरा suggestion से plus यह 15-minute opening high and low का gap-up and gap-down opening का एक means भायंकर strategy अपको अगर बचाएगा तो भायंकर तरीके से बचाता है अपका opening में थोड़ा से stress होगा 15-minute का एक extra आपका loss आ सकता है आप अगर 9 बजे save करोगे तो शायद आपका थोड़ा losses बस सकता है रदर दन selling at 9.16 और 9.30 लेकिन there are equally probability is there equal probability is there कि आपका यह losses ना हो अगर इसको दुबार बाउंस बें कर दाए तो यह 15-minute candle का low for get down and 15-minute candle का high for get down and 15-minute candle का high for get up opening जो फसे हुए है उन लोगों के लिए एक means अच्छा खासा कभी कभी means most of the cases में most of the cases बोले तो market को आगर आगर bounce बे करना है तो original level पर bounce बे करना तो आपको सेबर कर सकते है इसका main reason क्या है यहां पर एक तो है invisible है तीसरा वाला support से तीसरा वाला क्या है यह जो है 83 25 30 के आसपस काफी लोग short rebate वो लोग gap down opening के बाद क्या करेंगे देखेंगे कि buyers आ रहे हैं जैसे buyers आना चलू करेगा तो क्या करेंगे वो लोग means अपना position profit booking करना चलू करेंगे याना buy करना चलू करेंगे यह हो गया एक type of party तो यह लोग क्या करेंगे opening में में देखेंगे कि sellin continue हो रहा है या सेलिंग continue होते हैं तो वो वो लोग अपना position बाइट जाएगे अगर selling continue नहीं होते है रहतर एक buying opportunity देखते हैं तो वो लोग अपना position cutting नहीं करते हैं बाइट जाते कि देखते हैं कि कितना बाउंस देखते हैं कभी-कभी on several locations, several locations ऐसा भी होता है कि means gap down opening हुआ 15 के लोग को respect किया, उसके बाद आपका जो opening positions है, उसके high के उपर भी जाते हैं, लेकिन इस case में, dollar note की case में, आपका high के उपर नहीं जाएगा, 8330 के उपर at any cost नहीं जाएगा, इसका main reason क्या है कि invisible answer there for selling, so यहां पर आपका losses कम हो सकते हैं, तो यही strategy is gap down opening में, आपना अगर 9 positions है, आप अगर start हो, तो कैसे, आप 15 मिनित के candle का benefit ले सकते हो, जहां पर आपका काफी probability है कि आपका losses कम हो जाए या एक पर में आप निकल सकते हैं, so यह presentations मेरे उन दोस्तों के लिए जो अभी उपर के level पे start है, gap down opening हो रहा है, क्या आप, उसके लिए, आशाकता हो, यह समझ गया होंगे, आप नहीं तो कुछ और further doubt होगा तो आपको message कीए, आपका जो भी comments के लिए खाइ एक दिकल्एकिए जाए सकते हैं, क्या थे पार खकाशलों में कीए, झादर चानतीन